प्रदेश का सबसे ऊँचा पोलिंग बूथ सिरोही के पिंडवाड़ा विधानसभा क्षेत्र के शेर गाँव में है। गाँव के मतदाता दूर तक पैदल चलकर वोट देने जाते थे, लेकिन इस बार अपने ही गाँव में वोट दे सकेंगे। आबू पिंडवाड़ा विधानसभा क्षेत्र में 210 मतदान केंद्र हैं। यहाँ करीब दो लाख सत्ताईस हजार आठ सौ छप्पन मतदाता हैं। mountabu से 26 किलोमीटर का सफर और जिसमें से 16 किलोमीटर पैदल चलकर अरावली की पहाड़ियों पर मतदान केंद्र बनाया गया है। रिटर्निंग अधिकारी सिद्धार्थ ने टीम सहित मतदान केंद्र का निरीक्षण किया है और साथ ही साथ लोगों को मतदान का महत्व समझाया है। इस मौके पर रिटर्निंग अधिकारी सिद्धार्थ से खास बातचीत की हमारे सहयोगी kamleshprajapat ने।
लोकतंत्र का महापर्व है और इस महापर्व के अवसर पर कोई भी मतदाता न चूके, ये निर्वाचन विभाग की एक पहल है और आज आपको उस सबसे ऊँचे मतदान केंद्र के बारे में बताएँगे जहाँ पर पहुँचना बहुत कठिन है। तकरीबन 26 किलोमीटर का शहर से सफर है और 16 किलोमीटर जो है वो पैदल सफर उसके तय करने के बाद उस गाँव तक पहुँचा जाता है और निर्वाचन विभाग की जो पहल है कहीं ना कहीं काबिल तारीफ है। मेरे साथ रिटर्निंग अधिकारी सिद्धार्थ मौजूद है। सर, कैसे देखते हैं इस पूरे निर्वाचन क्षेत्र के सबसे ऊँचे पोलिंग बूथ को?
जैसे देखिए, हम निर्वाचन विभाग और honourable CEO sir, DM sir के निर्देश अनुसार mountabu क्षेत्र में शेरगांव करके एक गाँव है जो Rajasthan के सबसे ऊँचा मतदान बूथ माना जाता है। वहाँ पे हमारी टीम के साथ हम ट्रैक करके गए थे, वहाँ पे जो भी बेसिक व्यवस्था है उसको देखने के लिए। इसको जो जाने वाला रास्ता है काफ़ी कठिन है, फिर भी हमारी टीम और पूरे ग्रामवासियों ग्राम पंचायत के सहयोग से हम लोगों ने वहाँ पे ट्रैक करके गए थे। वहाँ पे हमारा मंशा ये था कि पहले वो उतरज तक जो वहाँ पे रजिस्टर्ड वोटर्स है वो उतरज तक आते थे, दस किलोमीटर करीबन पैदल आके उनको आना पड़ता था। लेकिन इस बार हमने कोशिश करके एक और बूथ शेरगांव में बनाया ताकि वहाँ के जो एक सौ सत्तर वोटर्स हैं वो छूट ना हो जाएं और उनके लिए मतदान का जो मंशा है वो पूरी पूरी तरीके से मिल जाए।
सर, कहीं ना कहीं इतनी जो दूरी है उसको तय करने में समय लगेगा और पोलिंग का जो समय है उसको कैसे मैनेज किया जाएगा, उसकी दूरी को लेकर के क्या तैयारियां, सुरक्षा के लिहाज से क्या व्यवस्थाएँ रहेगी?
तो इस तैयारी के हिसाब से ही हम लोगों ने हमारी टीम के साथ एक बार प्रैक्टिकली देख जाके देख लिया। तो उसमें रास्ता में जो बेसिक क्लीनिंग की व्यवस्था है और जड़ी बूटी जो हटाने का काम था वो हमने पंचायत को निर्देश दे दिया। साथ ही हम वो क्योंकि वन क्षेत्र है तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से भी हम ड्यूटी लगाने के लिए आ, मतलब इंस्ट्रक्शंस दे चुके हैं ताकि वो फॉरेस्ट लोग भी पोलिंग पार्टीज जो आएगी उनके साथ रहेंगे।
मेरे साथ है सिद्धार्थ, जिनका कहना है कि जो पोलिंग बूथ है सबसे ऊँचा पोलिंग बूथ है और इस बूथ के जो 117 मतदाता है उनके लिए कहीं ना कहीं निर्वाचन विभाग ने सहूलियत दी है और निर्वाचन विभाग की मंशा है कि जो प्रत्येक मतदाता है उसको मतदान करने का अवसर मिल सके। तो ऐसे में आने वाली जो मतदान की तारीख है वहीं निर्वाचन विभाग ने जो अपील की है कि उस दिन मतदान अवश्य करें। सहयोगी हरीश पंचाल के साथ kamleshprajapat, first India news, mountabu, Sirohi.